हेलो दोस्तों आप लोगों के साथ इम्म्यूनिटी पावर ड्रिंक की रेसिपी सेयर करेंगे यह बहुत ही पावरफुल ड्रिंक है जिन लोगों की इम्म्यूनिटी कमजोर होती है मौसम के बदलाओं के साथ ही बाड़ी टेंपरेचर में बदलाओ आना शुरू हो जाता है सरदी जुखाम कमरदर्द जैसे समस्याइं बढ़ जाती है और आजकल जो बिमारी है ना उसे भी कोसदूर भगानी के लिए हमें इस पावरफुल ड्रिंक की बहुत ही जरूरत है आईए इस पावरफुल ड्रिंक को बनाते हैं चैनल में नए हैं तो सस्काइब कर सकते हैं रेशिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए इसे बनाएए अपने फैमिली मेंबर्स और दोस्तों के साथ सेयर कीजिए गैस पर पैन रख दीजिए और गैस को ओन कर दीजिए पर गैस की फ्लेम है ना इतना लो रखनी है ताकि मसाले डालते वक्त हमारी मसाले जले ना या फि चोटे चमच क्यूमन सेट्स याने की जीरे को डाल देंगे यह हमारी ना डाइजेस्टिक प्राप्लम को सहीं करता है और यह बहुत सी दवायों में उपयोग होता है यह आप सब लोग जानते हैं बहुत से लोग सुभे सुभे जीरा पानी पीते हैं ताकि उनका बजन कम हो चंच वह सार चेने काम आती हैं वेसे इसका उपियोग तू़ मेरे यहां भी किया जाता है और च दस लोग डाल देंगे तो लोग फूल यूज समया जाना है क्योंकि इसकी तासीर गरम होती है अब देख सकते हैं हमने किस पराकार की लोग का यूज किया है और पासे 6 इहां पर इलाच्य डाल देंगे एक चमस से ठोड़ा कम यहाँ पर मैठि दानी का यूश कर सकते हैं, पर मैंने मेठी को बाज में यूश किया है, मेरे पास रोश्च्ट मैथी थी एक चमस काली मीर्ची डाल देंगे येla को साफ करने में कफ को निकालने में मददकार सावित होता है हमें जिन जिन मसालों को रोष्ट करना था हमने डाल दिये हैं अब गैस की फ्लेम को मेडियम कर लेते हैं और मसालों को बोना इस्टार कर देती हैं तो मसालों को लगतार चलाते रहना ताकि मसालों का कच्छपन निकल जाए मसाले ना बहुत जादा नहीं बोना सिर्फ इतना कि मसालों से अच्छे सी खुजबों आने लगे और इसके जो मिनरल्स है बिटामिन्स है वो कम ना हो मसालों को तयार करने में जादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है बस पांच मिनिट का काम और इम्म्यूनिटी बोश्टर फटा फट बन करके तयार आप देख सकते हैं दो मिनिट में ही मसाले भुन करके तयार क्योंकि हमें मसाले जादा नहीं भुनना है सिर्फ इनको रोश्ट करना है कि अच्छे सी खुजबों आने लगे गैस की फ्लेम को आफ कर देते हैं और मसालों को कुछ दे ठंडा होने के लिए रग देते हैं क्योंकि जब मसाले ठंडे होईंगे ना तभी हमें इनको ग्राइंड करेंगे मसाले ठंडे हो चुके हैं पर जो इस्टिक है न मुझे काफी बड़ी सी लग रही हैं तो इनको ना तुकड़े कर लेते हैं अगर हम इतनी बड़ी इस्टिक डालेंगे तो कभी-कभी जार के खराब होने के चांसिस भी रहते हैं चलिए अब लेते हैं ग्रेंडिंग जार और सभी मसालों को इसमें डाल देते हैं पर कुछ मसाले अभी भी बाकी हैं तो वीडियो को इसकिप ना करते हुए फुल वर्च कीजिए एक चमच ड्राइ जिंजर पाउडर यानि की सोट पाउडर इसे भी डाल देंगे अगर आपक तरीक भी मेरे चैनल में अपलोड है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सबसे इंपाउट चीज अब आएगी हल्दी यानि की टर्मरिक पाउडर हल्दी में करक्यूमिन और एंटी वाइरल तत्व बहुत जादा मात्रा में होते हैं जो आज की बिमार को सोते समय खा लीजी और एक सुबै आपको आराम महसूस होगा अब डालना है एक चमच मेथी दाने तो मेथी दाने मेरे पास रोस्टिट थी तो मैंने यहां पर एड़ कर दिया है मसालों का जो रेश्य बताया गया है उसी अधार पे आपको तयार करना है आप देख सकते ह इसमें कितना बढ़िया पाउडर बन करके तयार हुआ है इस प्रकार से पाउडर बना करके आप एक या दो मैने इस्टोर करके रख सकते हैं फिलहां जो बिमारिया है उन्हें भगाने के लिए हमारी इम्म्यूनिटी को बढ़ाने के लिए हमें ऐसी पाउडर को पना कर क्योंकि हम एक कप ड्रिंगम बनाने वाले हैं इसमें एक समझ गुल डाल देंगे गुल की तासिर गरम होती है और आयरेन पी होता है तो इसे सभी लोग यूज कर सकते हैं पर अगर गुल का फ्लेवर आप पसंद नहीं करते हैं तो इसमें सुगर यूज कर सकते हैं सहर बग देखा कर भी डाल सकते हैं बाद पानी को कुछ देर उबलने देंगे ताकि जो भी मसाले हमने डाले हैं सारा फ्लेपल टैस्ट पानी में आ जाए हम जब ड्रिंक तयार करें तो गैस की फ्रेम लो ही रखें तभी अच्छे से ट्रिंक तयार हो पाईगी हमारी इम्मूनिटी और यह आयर्वेट का सिद्दान्थ भी है पर सुभए नहीं पीना है ताम सवाव को भी बनाया जा सकता है और जो लोग ब्लेक डिंक फालव नहीं पीते तो वह डूद के साथ चाइ के साथ भी इसे यूझ कर सकते हैं आपको डूद के नहीं पीना है तो पाउडर में गोड में ला सकती हैं और छोटी-छोटी सी गोलियां बना लीजिए एक गोली सुबह और एक गोली साम ले सकती हैं थेंक यू बाई फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में